Bihar के शिक्षा विभाग से kk pathak की छुट्टी होती है, उनके जगह एस सिद्धार्थ को लाया जाता है और अब उन्होंने पूरा शिक्षा विभाग ही बदल दिया है। कई सारे ऐसे नियम लाए गए हैं जो पहले kk pathak के काल में नहीं थे। kk pathak ने जो कुछ भी आदेश दिया था उसको बदल दिया गया है। इससे अब क्या कुछ शिक्षा विभाग में बदलाव आएगा, क्यों ऐसा एस सिद्धार्थ ले रहे हैं फैसला, इन्हीं मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारी सहयोगी नेहा है। नेहा, kk pathak के जाते ही शिक्षा विभाग का जो रंग रूप है वो बदलने लगा, ऐसा क्यों?
बिल्कुल वंदना, kk pathak एक लंबी छुट्टी पर गए हैं और उस वक्त उन्हें छुट्टी दी गई है जिस वक्त वो बेहद ही ज़्यादा चर्चा का विषय बन गए थे।
जी
kk pathak एक ऐसे अधिकारी हैं जो राजभवन से टकरा जाते हैं, नीतीश कुमार से टकरा जाते हैं।
जी
नीतीश कुमार विधानसभा में कहते हैं कि नहीं, हम स्कूल के टाइमिंग में चेंज करेंगे। kk pathak उस फैसले को नहीं मानते हैं।
जी
और जब kk pathak की छुट्टी हुई उसके कुछ दिन पहले बिहार में भीषण गर्मी पड़ रही थी और ऐसे में kk pathak स्कूलों को बंद नहीं कर रहे थे।
जी
उसके बाद नीतीश कुमार की तरफ से लेटर जारी किया गया और कहा गया कि आप स्कूलों को तुरंत बंद कीजिए।
बंद कीजिए।
उसके बाद kk pathak ने स्कूल बंद किया है और नीतीश कुमार, यानी कि नीतीश कुमार के इस फैसले के बाद kk pathak, जो कि बेहद ही ज़्यादा चर्चा में हमेशा रहते हैं, एक ऐसे अधिकारी हैं, उन्हें छुट्टी सैंक्शन कर दी जाती है और छुट्टी लंबे अंतराल के लिए होती है, लंबा छुट्टी होता है।
जी
और उनके बदले एस सिद्धार्थ, जो कि नीतीश कुमार का विभाग है, गृह विभाग, गृह विभाग हमेशा से नीतीश कुमार के पास रहा है, उस विभाग के प्रधान सचिव है।
जी
नीतीश कुमार के बेहद ही ज़्यादा करीबी माने जाते हैं एस सिद्धार्थ। और एस सिद्धार्थ एक ऐसे अधिकारी के रूप में जाने जाते हैं जिनका जीवन बड़ा सादगी भरा है।
जी
वो अपने सादगी भरे जीवन के लिए चर्चा का विषय बने रहते हैं। ऐसे में एस सिद्धार्थ के फैसले को कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के फैसले की तरह देखा जा सकता है, क्योंकि एस सिद्धार्थ नीतीश कुमार के करीबी हैं, नीतीश कुमार से पूछे बिना कोई भी फैसला नहीं लेते हैं और गृह विभाग के प्रधान सचिव हैं, यानी कि गृह विभाग में सबसे पहला जो ओहदा है वो एस सिद्धार्थ का है।
जी जी
जैसे ही kk pathak जाते हैं, सबसे पहले निरीक्षण का जो, इंस्पेक्शन का जो सिस्टम है, उस सिस्टम में बड़ा बदलाव किया है एस सिद्धार्थ ने।
जी
इसके अलावा भी स्कूल के टाइमिंग में एस सिद्धार्थ ने बदलाव कर दिया।
जी
वैसे वैसे बदलाव किए गए एस सिद्धार्थ के द्वारा जो kk pathak नहीं कर रहे थे और ऐसा चाह रहा था शिक्षा विभाग या शिक्षा महकमे के तमाम वो शिक्षक ऐसा चाह रहे थे कि kk pathak ऐसा ऐसा बदलाव कर दे ताकि हमें थोड़ी सहूलियत हो, हम इस भीषण गर्मी में स्कूल आए तो समय ऐसे समय पर आए जब ज़्यादा गर्मी का प्रकोप ना हो।
जी जी
शिक्षक ऐसा चाह रहे थे, उस चाहत को एस सिद्धार्थ ने पूरा किया है। लेकिन kk pathak इन तमाम फैसले से खुश नजर नहीं आएंगे, क्योंकि ये फैसला kk pathak ने लिया था और उनके फैसले को कोई बदल दे, ये kk pathak का मिजाज ये नहीं कहेगा।
जी जी
जितना उनके मिजाज को हम जानते हैं, kk pathak इस मिजाज के आदमी नहीं है कि कोई उनका फैसला पलट दे या बदल दे और kk pathak को ऐतराज ना हो।
जी शांत रह जाए। जी
kk pathak बड़े गुस्से में होंगे इस वक्त।
नेहा, एक और सवाल उठ रहे हैं कि kk pathak ने हमेशा कहा कि हम शिक्षा विभाग को बदलना चाहते हैं, शिक्षा विभाग में जो कुछ भी कमियां हैं, खामियां हैं, उनको दूर करना चाहते हैं, इसलिए kk pathak ने इतने सख्त सख्त नियम कानून लेकर आए, वो चाहे शिक्षकों के पहनावे को लेकर हो या स्कूल आने के समय को लेकर हो, तमाम अलग अलग तरह के नियम कानून kk pathak ने लाया था।
जी।
और अब जब ये बदलाव किए जा रहे हैं तो सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या kk pathak ने जो बदलाव किया था वो सिर्फ अपने मन मुताबिक किया था, उससे कोई खुश नहीं था, या फिर कोई उस नियम कानून से मतलब कंफर्टेबल नहीं हो रहा था, इसलिए kk pathak ने वैसा नियम कानून लाया था जिसे बदलने की जरूरत वो भी kk pathak के जाते जाते ही आन पड़ी है।
बिल्कुल वंदना, नियम इसलिए बनाए जाते हैं ताकि लोग नियम पर चले, डिसिप्लिन हो, सब कुछ अच्छे से फॉलो हो और उस नियम से सामने वाले को परेशानी भी ना हो, शिक्षक उतने परेशान ना हो, तबाह ना हो।
जी। जी। जी।
लेकिन kk pathak के कई ऐसे फैसले रहे जो बेहद सराहनीय हैं। kk pathak ने बहुत अच्छा काम किया है शिक्षा विभाग में, लेकिन इसके बावजूद कई ऐसे फैसले हैं जो स्कूल के स्टूडेंट और शिक्षक दोनों को परेशान करने वाले फैसले हो, चाहे
साथ साथ जो बच्चे थे उनके अभिभावक भी परेशान हो रहे थे। जी।
बिल्कुल बिल्कुल, चाहे वो ऐसा फैसला हो कि जब बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही हो, उस ठंड में kk pathak स्कूल नहीं बंद करते हैं, चाहे ये फैसला हो कि शिक्षकों की छुट्टी में कटौती कर देते हैं, चाहे भीषण गर्मी में स्कूल बंद नहीं करते, स्कूल बंद करते हैं तो केवल बच्चों के लिए स्कूल में टीचर मौजूद रहेंगे और बाकी तमाम कार्य करेंगे, जो ऑफिशियल वर्क होता है, कार्यालय का वर्क होता है, मूल्यांकन का काम होता है, वो शिक्षक करेंगे।
जी।
इस तरीके के फैसले से शिक्षक महकमा बहुत परेशान था और इसका खामियाजा नीतीश कुमार को भुगतना भी पड़ा है।
जी।
शिक्षक वर्ग बहुत परेशान था। उन्होंने कहा कि kk pathak जैसे अधिकारी पर अगर नीतीश कुमार नकेल नहीं कसते हैं तो इसका खामियाजा चुनाव में भुगतना पड़ेगा।
जी।
हालांकि चुनाव अच्छे से बीत गया, लेकिन शिक्षक वर्ग नीतीश कुमार से नाराज है kk pathak की वजह से।
जी। जी। नेहा, एक और सवाल उठ रहे हैं कि kk pathak के जाने के बाद जो कुछ भी नियमावली में बदलाव किए गए हैं, इससे क्या कुछ शिक्षा विभाग में अब बदलाव देखने को मिल सकता है?
बिल्कुल वंदना, जो बड़े बड़े बदलाव किए गए हैं एस सिद्धार्थ की तरफ से, उन्होंने कल लेटर जारी किया।
जी।
उसमें से पहला जो बदलाव है जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है कि सभी जिलों में स्कूलों के इंस्पेक्शन की जिम्मेदारी डीडीसी को सौंपी गई है।
जी।
डीडीसी उस जिले में तैनात शिक्षा विभाग के तमाम अधिकारियों और कर्मचारियों को स्कूल के इंस्पेक्शन का जिम्मा सौंपेगा।
जी।
स्कूल का जो निरीक्षण का काम है या इंस्पेक्शन का काम है वो kk pathak खुद करते थे।
जी।
उन्होंने तमाम जिला शिक्षा पदाधिकारियों को ये जिम्मा दिया था कि वो देखरेख करेंगे स्कूल की, लेकिन अब डीडीसी को दे दिया गया है। ये पहला बदलाव, बड़ा बदलाव एस सिद्धार्थ ने किया है।
जी।
दूसरा बदलाव की बात करते हैं तो हर जिले में शिक्षा विभाग के हर अधिकारी और कर्मचारी को 3-3 महीने के लिए 10 से 15 स्कूलों का जिम्मा दिया जाएगा।
जी।
वे अवधि में इन विद्यालयों का संपूर्ण देखरेख करेंगे। सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को रोस्टर बनाकर स्कूलों के इंस्पेक्शन का जिम्मा दिया जाएगा। जिले के सभी प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों का हर सप्ताह में कम से कम एक बार इंस्पेक्शन जरूरी है। ये बदलाव जो है वो एस सिद्धार्थ की तरफ से किया गया है। अगला जो बदलाव है वो निरीक्षण करने वाले पदाधिकारी और कर्मचारी जिस स्कूल का निरीक्षण करेंगे उसका प्रतिवेदन विभाग द्वारा विकसित ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपलोड करेंगे।
जी। जी।
यानी कि एस सिद्धार्थ ने डीडीसी को जिम्मेदारी दी कि आप सप्ताह भर में कम से कम 15 स्कूल का निरीक्षण कीजिए और उसके बाद वो शिक्षा विभाग का जो ई पोर्टल है वहाँ पर आप दर्ज कीजिए कि आपने किन किन स्कूलों का इंस्पेक्शन किया है। साथ ही साथ जो कमियां आपको मिली है इंस्पेक्शन के दौरान, उस कमियों को भी ठीक करवाने की जिम्मेदारी भी डीडीसी की होगी।
जी। जी।
और अगर डीडीसी कामयाब नहीं हुआ उन कमियों को ठीक करवाने में तो शिक्षा विभाग उस डीडीसी पर एक्शन लेगा। दूसरी बार डीडीसी जब जाए उस जगह पर वो कमियां खत्म हो जानी चाहिए, ठीक हो जानी चाहिए।
जी। जी।
ये तमाम एस सिद्धार्थ ने बड़े फैसले लिए हैं।
जी।
और सबसे बड़ा फैसला जो स्कूल के टाइमिंग में बदलाव, kk pathak ने कभी नहीं किया वो बदलाव।
हाँ,
नीतीश कुमार, याद होगा वंदना, नीतीश कुमार विधानसभा में यह ऐलान किए थे कि हम स्कूल के टाइमिंग में बदलाव करेंगे, लेकिन वो बदलाव kk pathak ने नहीं किया।
बदलाव करेंगे।
और एस सिद्धार्थ को जब ये अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, एस सिद्धार्थ शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव नहीं है, वो प्रधान सचिव है गृह विभाग के, उन्हें तो बस ये जिम्मेदारी दी गई है कि kk pathak,
जी। नहीं, जब तक kk pathak नहीं आ जाते 30 जून तक संभालने को दिया गया ये विभाग।
हाँ बिल्कुल, तब तक ये जिम्मेदारी दी गई।
जी।
और ऐसे में आप बड़े बड़े बदलाव कर रहे हैं तो इससे साफ तौर पर एक एंगल ये भी निकल कर सामने आता है कि कहीं kk pathak की परमानेंट छुट्टी तो नहीं है, क्योंकि अगर kk pathak वापस आते हैं तो एस सिद्धार्थ ने जो बदलाव किया है, हाँ नाराज हो सकते हैं।
जी। जी। फिर से वो बदल सकते हैं। जी। जी। जी।
और अभी भी तो अपर मुख्य सचिव kk pathak है, उनकी मौजूदगी में सिद्धार्थ फैसले ले रहे हैं और इतना बड़ा बड़ा बदलाव कर रहे हैं।
हाँ।
ऐसे में साफ तौर पर यह भी मैसेज जाता है कि kk pathak की परमानेंट छुट्टी तो नहीं हो गई शिक्षा विभाग में, बिल्कुल छुट्टी के बहाने हटा तो नहीं दिया गया kk pathak को।
जी जी, ये भी सवाल है। जी, क्योंकि kk pathak ने ये छुट्टी तब मांगी जब नीतीश कुमार ने उनकी बात को नकारा। kk pathak का विरोध शिक्षक संघ हमेशा से जताया है, लेकिन जब नीतीश कुमार ने उनकी बात नहीं मानी, kk pathak ने समय बदला, स्कूल बंद नहीं किया, लेकिन 10 मिनट के बाद नीतीश कुमार का आदेश आता है कि स्कूलों को बंद कर दिया जाए और ठीक 1 से 2 दिनों बाद kk pathak छुट्टी मांगने लग जाते हैं। और अब जो एस सिद्धार्थ आए हैं नेहा, वो जो बदलाव कर रहे हैं, एक ये भी दर्शाता है कि शिक्षक ये ना समझे कि उनके ऊपर अब कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता है, क्योंकि निरीक्षण का जो नियम बदला गया है तो इसके तहत लोगों के बीच, अधिकारियों के बीच कार्य बांटे गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे में अभी हमने खबर भी देखी कि kk pathak तो चले गए, लेकिन उनके बाद कई शिक्षकों के ऊपर गाज गिरी है। वजह ये थी कि kk pathak के जाने से शिक्षकों के बीच ये बातें चलने लगी है कि अब तो हम पर कोई ध्यान नहीं देने वाला है, एस सिद्धार्थ आए हैं, वो kk pathak नहीं है। तो kk pathak के जाने से शिक्षकों में जो डर खत्म हुआ है वो एस सिद्धार्थ लेकर आ सकते हैं दोबारा।
बिल्कुल वंदना, देखिए शिक्षा विभाग के चाहे पदाधिकारी हो या शिक्षक है, आपको काम तो करना पड़ेगा।
जी।
कोई भी अधिकारी आएगा, अगर आप रूल के अगेंस्ट जाइएगा तो उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा।
जी। जी।
और यही वजह है कि आज शिक्षकों पर गाज भी गिरी है, सिद्धार्थ ने एक्शन भी लिया है।
जी।
और अगर शिक्षक शिक्षा महकमा या फिर शिक्षक ऐसा सोच रहे हैं कि वो अपनी मनमर्जी कर पाएंगे, जो रूल है उसके अगेंस्ट जा पाएंगे, तो ऐसा संभव नहीं है।
जी।
कि एस सिद्धार्थ एक ऐसे अधिकारी हैं जो कई सालों से गृह विभाग संभाल रहे हैं, प्रधान सचिव है, नीतीश कुमार के खास हैं, और उनका जो मिजाज है या फिर भले शांत अधिकारी हैं लेकिन वो काम बखूबी करते हैं और करवाते भी, उनको आता भी है कि कैसे काम निकलवाना है और करवाना है काम।
जी। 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 जी।
तो एस सिद्धार्थ एक ऐसे अधिकारी हैं जो शिक्षा विभाग को भी बेहतरीन तरीके से संभाल सकते हैं और संभाल ही रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या kk pathak की परमानेंट छुट्टी हो गई, क्योंकि एस सिद्धार्थ उनके बदले बड़े बड़े फैसले लेते हैं।
बड़े बड़े फैसले ले रहे हैं और kk pathak के द्वारा लिए गए फैसलों को बदल भी रहे हैं। तो अब देखना दिलचस्प होगा नेहा कि 30 जून के बाद kk pathak की वापसी होती है या फिर परमानेंट उनकी विदाई हो जाती है, छुट्टी हो जाती है। बाकी अब आगे एस सिद्धार्थ और भी कोई फैसले लेते हैं, शिक्षा विभाग में और भी कुछ बड़ा बदलाव होता है, उन खबरों को भी आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया,
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.